हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही ज़्यादा गजब का पेन जिसका नाम है pilot V5 grip वाला वर्जन, राइट। तो इसका नाम है pilot v5 grip। तो पेन आपके सामने रखा है, आप देख सकते हो। तो ये नॉर्मल v5 से थोड़ा सा अलग है क्योंकि इसके नाम के आगे ग्रिप लगा है, राइट। तो अगर मैं इसके पैकेजिंग की बात करूँ तो पैकेजिंग आप देख सकते हैं, एक ब्यूटीफुल पैकेजिंग में ये आता है। एक ब्लू और पिंक कलर के कलर कॉम्बी में इसके पैकेजिंग को बनाया गया है। और जैसा कि आप जानते हो, सारे आ, जो pilot के पेन होते हैं वो जापानीज टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कोने में लिखा भी हुआ है जापान। और ये soft grip for super comfort के साथ आता है। और अगर मैं पीछे की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ भी बहुत सारे फीचर्स लिखे हुए हैं। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो। चलिए अब मैं आपको प्राइस की बात करूँ तो प्राइस आप जैसा कि देख सकते हो कि नाइन्टी रुपीज़ इसका प्राइस है। और जो इंक कलर होता है वो सेम एज बॉडी कलर आपको मिल जाएगा। और ये ब्लू, ब्लैक, रेड, ग्रीन चारों कलर में अवेलेबल हो जाएंगे। तो let's unbox the pen, right. तो इसकी पैकेजिंग भी बहुत आराम से खुल जाता है और साथ में रीयूजेबल पैकिंग है। तो अगर आपको पेन को संभाल के रखना हो तो फिर से आप पैकिंग को यूज़ कर सकते हो। तो हटा देते हैं इसको फ़िलहाल। तो पेन जैसा कि आप देख सकते हो आपके सामने है, मैं आपको थोड़ा क्लोजअप लुक दिखाता हूँ, राइट। तो इस पर आप देख सकते हो साफ साफ लिखा हुआ है pilot hitech point V five grip. और अगर मैं इसके लुक की बात करूँ तो लुक भी अच्छा है, ग्रे कलर के और ब्लैक कलर के लुक में ये आता है। और चलिए मैं आपको इसका ढक्कन भी हटा के दिखाता हूँ। तो ढक्कन जैसा कि इसमें लिखा हुआ था सुपर सॉफ्ट ग्रिप, तो इसमें एक रबड़ ग्रिप दी हुई है जिसमें भी थोड़े बहुत और ग्रिप पे इन लोगों ने काम करा है। और पकड़ने में भी बहुत अच्छा है, देखा जाए तो ग्रिप इसकी अच्छी है, गुड ग्रिप। और ये दिखने में तो बिल्कुल v5 जैसा है टिप की तरफ से, जैसे कि आप देख सकते हो। तो एक बार इससे लिख के भी देख लेते हैं तो कम से कम फ़र्क पता चल जाएगा कि v5 और v5 grip में क्या डिफरेंस है। तो मैं अपनी नोटबुक ले आता हूँ। तो यहाँ पे मेरी नोटबुक आ गई है। तो आइए मैं आपको एक बार लिख के दिखा देता हूँ ये लिखता कैसा है। तो जैसा कि आप देख सकते हो, तो इसकी अगर मैं स्मूथनेस की बात करूँ तो स्मूथनेस इसका ठीक है, जैसा v5 नॉर्मल वाला जैसा होता है बिल्कुल वैसी इसकी स्मूथनेस है अगर मैं इसकी स्मूथनेस की बात करूँ तो। और बाकी अगर मैं आपको एक थोड़ा सा क्लोजअप लुक दिखाऊं तो आप इसकी थिकनेस वगैरह देख सकते हो। एक 0.5 के टिप के हिसाब से जितनी इसकी थिकनेस होनी चाहिए बिल्कुल उतनी ही इसकी थिकनेस है, राइट। और अगर मैं स्मूथनेस की बात करूं तो जैसा मैं v5 का नॉर्मल बढ़िया एकदम स्मूथ पेन होता है, बिल्कुल उसी टाइप का स्मूथ पेन है। मुझे ज़्यादा कोई इसमें डिफरेंस लगा नहीं v5 grip और v5 नॉर्मल वाले में। मे बी जो v5 grip है, जो मेन डिफरेंस अगर मैं बात करूं तो मेन डिफरेंस इसका एक ही होगा कि इसमें आपका एक ग्रिप लगा हुआ है, डबल ग्रिप, जैसे कि आप देख सकते हो, राइट, एक डबल ग्रिप लगा हुआ है और वो नॉर्मल v5 में आपको नहीं मिलता है, तो इसी का फ़र्क है, राइट। और थोड़ा सा इसमें जो इंक क्वांटिटी है, इंक क्वांटिटी इसमें आपको ज़्यादा मिलेगी। जैसा कि मैंने इसमें देखा, इसकी जो आ, मतलब बॉडी है, बॉडी थोड़ा सा थिक है इसका। और आप जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे अगर मैं थोड़ा आपको दिखाऊं तो आप थोड़ा सा अगर कंसंट्रेट करो तो आप देख सकते हो कि अंदर की तरफ रिफिल कितना बड़ा है, राइट। तो इसमें इंक की क्वांटिटी मुझे तो हल्का सा ज़्यादा लगा as compare to the normal V five. तो इसका जो प्राइस है वो नाइन्टी रुपीज़ है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था। तो मेरे ख्याल से नाइन्टी रुपीज़ इसके लिए खर्च करना वर्थ इट उतना नहीं होगा, क्योंकि स्मूथनेस वाइज तो यार सेम है, राइट। बस v5 जो नॉर्मल वाला होता है वो सिक्सटी का आता है, तो उसमें आपको एक रबड़ ग्रिप नहीं मिलता है। तो एक रबड़ ग्रिप के लिए सिर्फ थर्टी रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करना, और इनकी क्वांटिटी भी बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही मतलब ज़्यादा है नॉर्मल v5 से। ऐसा नहीं कि बहुत ही ज़्यादा इंक क्वांटिटी दे रहे हैं। तो thirty rupees for extra for this as compare to the normal V five is not worth it. तो मैं आपको कहूँगा कि आप नॉर्मल v5 ले लो, पर अगर आपको मतलब थोड़ा सा फैंसी लुक चाहिए और थोड़ा सा रबड़ ग्रिप में आपको चाहिए और थोड़ा वहाँ हैवी चाहिए as compare to normal V five, तो आप जा सकते हो इस पेन के साथ। आपको आ, इसमें लिखने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। बस एक ही है यार, सिक्सटी से सीधा ninety rupees just for a rubber grip, मुझे समझ में नहीं आया मामला, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोक देना। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Bye bye, tata.